हे दोस्तों, top 5 hindi channel पर आपका स्वागत है। मेरा नाम है शाहिद और आज हम बात करने वाले हैं अपकमिंग बॉलीवुड फिल्मों के बारे में जिन्हें नवंबर 2021 में रिलीज किया जाएगा।
गाड़ी ऐसा हमेशा घुमा के क्यों आता है?
और तू हर बार हेलीकॉप्टर पे क्यों लटकता है?
हाँ, किसका ज्यादा बड़ा है एंट्री, कोई फर्क नहीं पड़ता है।
फाइनली अब जब सिनेमा हॉल खुल गए हैं तो कई बड़ी फिल्मों के लिए रास्ता भी खुल गया है। इसीलिए नवंबर में बॉलीवुड की कई बड़ी फिल्में रिलीज होने जा रही हैं। आज के इस वीडियो में हम उन्हीं फिल्मों के बारे में बात करेंगे। चलिए जानते हैं नवंबर में आने वाले बॉलीवुड की 5 बड़ी फिल्मों के बारे में।
तू जानता है क्या, अपन पूना का नया भाई है।
तू पुणे का नया भाई है, मैं पहले से हिंदुस्तान का भाई हूँ।
तो अगर आपको भी ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो देखना पसंद है तो हमारे चैनल को Subscribe करें और साथ में उस घंटी को भी दबाएं ताकि नए वीडियो की जानकारी आप तक सबसे पहले पहुंचे। नंबर 5, dhamaka. dhamaka एक एक्शन थ्रिलर फिल्म है जिसमें कार्तिक आर्यन लीड रोल में हैं। इस फिल्म को राम माधवानी ने डायरेक्ट किया है और ये film South Korean film the terror live की रीमेक है। कार्तिक आर्यन इस फिल्म में एक जर्नलिस्ट की भूमिका में नजर आएंगे। वहीं मृणाल ठाकुर उनकी वाइफ के रोल में नजर आएंगे।
अगर वो नहीं आए तो सब मरेंगे। और ब्रिज पे सौम्या जी आपकी पत्नी है ना?
फिल्म का ट्रेलर तो आप सबने देखा ही होगा। ट्रेलर अच्छा है, जहां हम देखते हैं कि एक टेररिस्ट है जो सी लिंक उड़ाने की धमकी देता है। उसके बाद हम देखते हैं कि उसके कुछ डिमांड हैं जिसे अर्जुन पाठक को पूरा करवाना है। तो क्या चाहता है वो टेररिस्ट और अर्जुन पाठक क्या करेगा, ये हमें फिल्म में मालूम पड़ेगा। तो ट्रेलर अच्छा है, देखना होगा कि फिल्म कैसी जाती है। ये फिल्म 19 नवंबर को नेटफ्लिक्स पर रिलीज होगी।
आज मैं एक एक्सक्लूसिव इंटरव्यू में उस टेररिस्ट से बात करूंगा जिसने सी लिंक पर धमाका किया।
नंबर 4, satyameva jayate 2। अब भले ही इस फिल्म का नाम satyameva jayate 2 है, लेकिन इस फिल्म का पिछली फिल्म से कोई लेना देना नहीं है, जैसा कि ट्रेलर में दिखाया गया है। तो ये फिल्म भी एक एक्शन फिल्म है जिसमें जॉन अब्राहम ट्रिपल रोल में नजर आएंगे। जी हाँ, ट्रिपल रोल में नजर आएंगे। फिल्म को मिलाप जावेरी ने डायरेक्ट किया है और इस फिल्म में दिव्या खोसला कुमार भी एक अहम रोल में नजर आएंगे। बाकी फिल्म की कहानी तो ट्रेलर में ही थोड़ी बहुत मालूम पड़ती है। एक बात तो है कि इस फिल्म में एक्शन के अलावा शायद ही कुछ देखने को मिलेगा। अब जॉन अब्राहम का एक्शन है तो भाई आप समझ सकते हैं कि वो छोटी-मोटी चीज़ें उठाते और तोड़ते नहीं हैं। तो देखना होगा कि इस फिल्म की कहानी क्या होती है और ये फिल्म लोगों को कितना पसंद आती है। वैसे सही बताऊं तो ट्रेलर मुझे कुछ खास नहीं लगा है। तो ये फिल्म 25 नवंबर को रिलीज होगी।
हर गुनहगार को ऐसी मौत मारूंगा कि अगले जन्म में माँ की कोख से क्या, बाप की तोप से भी निकलने से डरेगा।
नंबर तीन, bunty aur babli 2। bunty aur babli 2 2005 की सुपरहिट फिल्म बंटी और बबली की सिक्वल है। पिछली फिल्म में बंटी का रोल अभिषेक बच्चन ने प्ले किया था, लेकिन अब उनकी जगह इस फिल्म में सैफ अली खान नजर आएंगे। बाकी बबली के रोल में रानी मुखर्जी ही एक बार फिर से वापस आई हैं। फिल्म का ट्रेलर भी आ गया है, जहां हम देखते हैं कि बंटी और बबली ने लोगों से फ्रॉड करना छोड़ दिया है और वो अपने बेटे के साथ सुकून से जिंदगी बिता रहे हैं। लेकिन तभी पता चलता है कि कोई है जो बंटी और बबली का नाम यूज करके लोगों से फ्रॉड कर रहा है। तो आखिर रियल बंटी और बबली कैसे उन्हें पकड़ते हैं, यही इस फिल्म की कहानी होगी। ट्रेलर ठीक ठाक है। ये फिल्म 19 नवंबर को रिलीज होगी।
और बबली, बंटी और बबली, इन दोनों ने ना आप दोनों की बैंड बजा दी।
नंबर दो, antim. salman khan और आयुष शर्मा की अपकमिंग फिल्म antim भी एक एक्शन थ्रिलर फिल्म है जिसे महेश मांजरेकर ने डायरेक्ट किया है। ये फिल्म 2018 में आई मराठी फिल्म मुलशी पैटर्न की रीमेक है। तो antim फिल्म का ट्रेलर भी रिलीज किया गया है, जिसमें आयुष शर्मा की एक्टिंग काफी शानदार लग रही है। वैसे ट्रेलर देखकर काफी लोगों ने आयुष शर्मा की तारीफ भी की है। बाकी salman khan इस फिल्म में एक बार फिर से पुलिस ऑफिसर के रोल में नजर आएंगे। तो ट्रेलर अच्छा है, देखना होगा कि फिल्म की कहानी कैसी होती है। ये फिल्म 26 नवंबर को रिलीज होगी।
मेरी भी पैदाइश महाराष्ट्र की ही है, लेकिन मैं तेरी तरह गुंडा नहीं बना। मैं बना गुंडे दा बाप, पुलिस वाला।
नंबर एक, sooryavanshi. Much awaited film sooryavanshi भी नवंबर में रिलीज होगी। काफी बोले तो काफी ज्यादा इंतजार करने के बाद आखिरकार ये फिल्म दिवाली के मौके पर आने वाली है। फिल्म के बारे में ज्यादा बात करके मतलब नहीं है, क्योंकि शायद ही कोई होगा जो इस फिल्म के बारे में ना जानता हो। तो अब इंतजार की घड़ी खत्म हो रही है और ये फिल्म 5 नवंबर को रिलीज होगी। जी हाँ, मुझे पता है कि काफ़ी लोग इस फिल्म के लिए एक्साइटेड हैं, तो कौन-कौन फर्स्ट डे फर्स्ट शो देखने वाला है हमें कमेंट में ज़रूर बताएं।
जिस गोली से तू मरेगा उसके ऊपर ऐसा बड़े में लिखा होगा मेड इन इंडिया।
इन फिल्मों के अलावा नेटफ्लिक्स पर एक बहुत ही खूबसूरत रोमांटिक फिल्म आने वाली है, मीनाक्षी सुंदरेश्वर। फिल्म का ट्रेलर काफ़ी अच्छा है। अभिमन्यु दसानी और सान्या मल्होत्रा की ये फिल्म भी 5 नवंबर को नेटफ्लिक्स पर रिलीज होगी। तो आप इन फिल्मों में से किस फिल्म के लिए सबसे ज़्यादा एक्साइटेड हैं, हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ भी फेसबुक, व्हाट्सएप, ट्विटर पर जरूर शेयर करें और चैनल को Subscribe करना तो बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।